Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं पेसर एजुकेशन Youtube Channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 27 जुलाई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। देखिए, क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस यानी कि जो नेशनल सिक्योरिटी डे है वो किस दिन को मनाया जाता है। ये मार्च में मनाया जाता है, 4 मार्च को। ठीक है, आंसर होगा आपका डी वाला ऑप्शन। चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला क्वेश्चन है आज का, जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत संचालित ट्राइफेड ने उन्नत भारत अभियान को लागू करने के लिए किसके साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यहाँ पर देखिए, जो ट्राइफेड है इसने उन्नत भारत अभियान को लागू करने के लिए ये जो समझौता किया है ये किया है आईआईटी दिल्ली के साथ। ठीक है, आंसर होगा आपका आईआईटी दिल्ली, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए, थोड़ा सा विस्तार से इसके बारे में बात करते हैं तो देखिए, जो भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास महासंघ है, इसका शॉर्ट फॉर्म है ट्राइफेड। ठीक है, इसी ने जनजातीय समुदाय के लिए आजीविका के अवसर बढ़ाने तथा आय सृजन करने को मानव संसाधन विकास मंत्रालय की जो उन्नत भारत योजना है इसके तहत आईआईटी दिल्ली के साथ ये साझेदारी की है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैंने बात की है उन्नत भारत अभियान की। ये उन्नत भारत अभियान है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा हम बता देते हैं। देखिए, इसको जो है शुरू किया गया था, इसका मकसद था ग्रामीण उत्थान के लिए। ये मतलब कि एक तरीके से एक राष्ट्रीय मिशन है, जो ग्रामीण जो किसान है, ठीक है, जो गांव के लोग हैं, उनको मतलब कि उत्थान के लिए, उनके मतलब कि उनको जीवन को इम्प्रूवमेंट करने के लिए ही ये शुरू किया गया था। 11 नवंबर 2014 को जो है ये शुरू किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, कौन दिसंबर 2023 में अटलांटिका में एथ्रोस मिशन लॉन्च करेगा जो महाद्वीप के ऊपर वायु धाराओं का अध्ययन करेगा? तो आपका करेक्ट आंसर होगा नासा। देखिए, जो अमेरिकी स्पेस एजेंसी है नासा, ये 2023 में जो है एथ्रोस नामक एक मिशन लॉन्च करेगा अटलांटिका से। ठीक है, उसका मकसद क्या होगा, जो अटलांटिका महाद्वीप है, ठीक है, उसके ऊपर जो वायु धाराएं हैं, ठीक है, उनको जो है उनका अध्ययन करने के लिए ही इसको लॉन्च किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो एथ्रोस मिशन किसका है? नासा का है, जो अमेरिकी स्पेस एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, जुलाई दो, 26 जुलाई को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया गया है? तो 26 जुलाई को हर साल की भांति इस बार भी कारगिल विजय दिवस मनाया गया है। देखिए, कारगिल विजय दिवस जो है क्यों मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच में 1999 में 1999 में एक कारगिल का युद्ध हुआ था जो लगभग 60 दिनों तक चला था और उसके बाद में 26 जुलाई को इसका अंत हुआ था, जिसमें भारत विजय रहा था और इसी उपलक्ष्य में ये कारगिल विजय दिवस सही जो शहीद हुए थे उसमें उनके जब मतलब कि सम्मान में ये दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, भारत का पहला स्वदेशी एंटीजन परीक्षण किट पैथोकेच कोविड नाइन्टीन के लिए किसे आईसीएमआर की अनुमति प्राप्त हुई है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका माई लैब। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, जो माई लैब है, ठीक है, इसको जो है हाल ही में आईसीएमआर यानी कि जो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद है, इसने मंजूरी दे दी है भारत की पहली एंटीजन किट की। ठीक है, ये किसने निर्मित की है? माई लैब ने। किसने? माई लैब ने जो है इसको विकसित किया है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है पैथोकेच कोविड नाइन्टीन, इस एंटी रैपिड टेस्टिंग किट इसको नाम दिया गया है। ठीक है, इसको भारत में ही जो है निर्मित किया है माई लैब ने और इसकी कीमत जो है कितनी रखी गई है? चार सौ पचास रुपये रखी गई है, जो जल्द बाजार में आपको मिल जाएगी। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा इंडिया आइडिया समिट 2020 आयोजित किया गया है? इंडिया आइडिया समिट 2020 जो है ये भारत यूके बिजनेस काउंसिल के द्वारा आयोजित किया गया है। ठीक है, किसके द्वारा? भारत यूके इंडिया, जो भारत यूके बिजनेस काउंसिल है या फिर कह सकते हो यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल, इसी के द्वारा जो है इसको हाल ही में जो इसके 45 साल पूरे हुए हैं उसके मौके पर इसका आयोजन किया गया है, जिसमें मोदी जी ने संबोधित किया था। और इसका जो विषय है इस बार का वो आपको ध्यान रखना है। इसका थीम है बिल्डिंग ए बेटर फ्यूचर। क्या थीम है इसका? बिल्डिंग ए बेटर फ्यूचर जो है इस बार इसका विषय रखा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, किस देश में नेबरहुड फिश प्रोसेसिंग प्लांट की स्थापना के लिए भारत ने जुलाई 2020 में समझौता किया है? देखिए हाल ही एक समझौता किया है और जो समझौता हुआ है वो हुआ है नेबरहुड फिश प्रोसेसिंग प्लांट से संबंधित। इसकी स्थापना के लिए जो है समझौता हुआ है किसके साथ? मालदीव के साथ ये समझौता हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। भारत मालदीव के बीच में ये समझौता हुआ है इस फिश प्रोसेसिंग प्लांट की स्थापना के लिए। उसके बाद में मालदीव की बात की, थोड़ा कैपिटल करेंसी और देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पर मैप में अगर आप मालदीव को देखोगे, हमारा इंडिया हम यहाँ पर है अभी वर्तमान में, और यहाँ से आपको अगर मालदीव लोकेट करना है तो आपको यहाँ आपको मालदीव मिलेगा। ठीक है, ये है मालदीव। अगर इसकी कैपिटल की बात करते हैं तो माले इसकी कैपिटल है और मालदीवियन रुपया इसकी मुद्रा यानी कि करेंसी है। ये दोनों आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, किसने हाल ही में M G T D twenty gas turbine three D printed aircraft engine का सफल उड़ान परीक्षण कर लिया है? तो ये किया है रूस ने। देखिए ये एक मतलब कि प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन है जिसका हाल ही सफल परीक्षण किया है रूस के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए रूस की बात की है, थोड़ा सा रूस के बारे में जान लीजिए। रूस की अगर आप मैप में देखोगे लोकेशन तो ये है आपका रसिया पूरा का पूरा। ठीक है, उसके बाद में देखिए बात करते हैं रूस की, तो देखिए इसके जो प्रेसिडेंट है वर्तमान में व्लादिमीर पुतिन इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं। मॉस्को इसकी कैपिटल है और जो करेंसी है वो है रशियन रूबल इसकी करेंसी है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन अपना, 30 सेकंड के अंदर कोविड नाइन्टीन का पता लगाने वाली जांच किट विकसित करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता हुआ है इजराइल के साथ। देखिए हाल ही से साइंटिस्टों ने बोला है, इजराइल के और जो भारत के साइंटिस्ट है, ये एक ऐसी किट जो है test kit COVID nineteen kit develop कर रहे हैं जिससे जो केवल और केवल 30 सेकेंड के अंदर जो है कोविड नाइन्टीन Results पता चल जाएंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर समझौता किया गया है भारत और इजराइल के बीच में। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आज की क्विज देख लीजिएगा, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन है कि जून 2020 में मोदी की अध्यक्षता में भारत और भूटान के बीच किस क्षेत्र से एक समझौ-, संबंधित एक समझौता हुआ था? ये आपको बताना है। एक समझौता हुआ था भारत भूटान के बीच में और ये किस क्षेत्र से संबंधित हुआ था ये आपको यहाँ पर बताना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही है। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।